स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम एग्जाम में पूछे जाने वाले बार के क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करेंगे कि इसका मतलब क्या होता है। जैसे थ्री बार, थ्री बार इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि तीन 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 तीन, ये इन्फिनिटी अनलिमिटेड टाइम तक। या फोर बार, इसका मतलब क्या है कि फोर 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 फोर, ये क्या है, ऐसे चलता रहेगा। बार का मतलब है कि किसी नंबर का बार बार आना। या फिर मैं इसे ऐसे लिख सकता हूँ फोर बार, इसका मतलब है फोर बाई नाइन। बार की जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, नाइन। बार का मतलब क्या होता है, नाइन अपॉन नाइन। तो अगर जब मैं इसे सॉल्व करता हूँ तो ये बनेगा चालीस, नौ चौके छत्तीस, यहाँ से बचा चार, फिर जीरो, नौ चौके छत्तीस, फिर से चार बचेगा, नौ चौके छत्तीस, फिर चार, ये ऐसे ही चलता रहेगा। इसका मतलब बार का मतलब होता है नाइन। जैसे five by five bar, five bar का मतलब क्या होगा, फाइव बाई नाइन। तो ये पचास बन गया, तो कितना बनेगा ये, नौ पंजे पैंतालीस, फिर पाँच बचेगा, नौ पंजे पैंतालीस, नौ पंजे पैंतालीस, नौ पंजे पैंतालीस, इस हिसाब से ये चलता रहेगा। तो बार का मतलब होता है अपॉन नाइन। अगर मैं लिखूँ सिक्स बार, तो सिक्स बार का मतलब क्या है, सिक्स अपॉन नाइन। बार का मतलब ही ये होता है कि डिवाइड बाई नाइन। जैसे इस टाइप का question, what is the value of zero point one two three six और थ्री सिक्स के ऊपर बार है, तो इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे। हमें दिया हुआ है यहाँ पे point one two three six bar, तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे, बारह सौ छत्तीस क्या है हम पूरा लिखेंगे, जो नंबर है उसको हमने पूरा लिखना है, माइनस जिसके ऊपर बार है वो हमने छोड़ देना है, मतलब जिसके ऊपर बार आया उसको नहीं लिखेंगे, जो बचा हुआ नंबर है उसको हम इसमें से माइनस करेंगे, अपॉन जिसके ऊपर बार है, तो मैंने अभी बताया था बार का मतलब क्या होता है, जैसे फाइव बार, तो बार का मतलब क्या होता है फाइव बाई नाइन। अभी जिसके ऊपर बार है, यहाँ पे दो नंबरों के ऊपर बार है तो नाइन नाइन, और जिसके ऊपर बार नहीं है उसकी जगह क्या आ जाएगा जीरो, तो टू की जगह जीरो और वन की जगह जीरो। अभी हम इसे सॉल्व करेंगे, बारह सौ छत्तीस में से बारह गया तो छत्तीस में से बारह गया तो चौबीस, यानी कि बारह सौ चौबीस अपॉन नाइन नाइन जीरो जीरो। अब ये नंबर क्या बारह से कट रहा है, बारह कम बारह जीरो, बारह दूनी चौबीस, यहाँ से जाएगा ये बारह सत्ते चौरासी, बारह अट्ठे छियानवे, यहाँ से बचा तीन जीरो, बारह दूनी चौबीस, यहाँ से बचा छः जीरो, बारह पंजे साठ। इसका मतलब इसका आंसर आया एक सौ दो बटे आठ सौ पच्चीस, यानी कि ऑप्शन नंबर सी।
सबसे पहले हमें क्या करना है, नंबर को पूरा लिख लेना है। जो वैल्यू दी हुई है हमें उसको पूरा लिख लिख लेना है। जिसके ऊपर बार है उसको नहीं लेना है, जिसके ऊपर बार नहीं है, जैसे इसके ऊपर बार नहीं है बारह के ऊपर, तो इसको इसमें से माइनस करना है। अपॉन ऊपर बार दिया हुआ है, जैसे हमें यहाँ पे थ्री सिक्स के ऊपर बार दिया हुआ है दो नंबरों के ऊपर, तो हमें नाइन नाइन और इनके पीछे क्या आ जाएगा, ज़ीरो ज़ीरो। तो इसको हम सॉल्व करेंगे, ये हमारा आंसर होगा। अभी इसका अगला question, what is the value of one point two seven, two seven के ऊपर बार दिया हुआ है हमें। तो इस प्रकार के क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करेंगे? इसको सॉल्व करने के दो तरीके हैं, या तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं one point two seven, two seven के ऊपर बार है तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं वन प्लस टू सेवन, यानी पॉइंट की जगह क्या लगा दिया मैंने, प्लस टू सेवन अपॉन, अभी इसके टू सेवन के ऊपर बार है तो बार के लिए मैं क्या बताया था, नाइन होता है बार का मतलब, तो यहाँ पे दो नंबरों के ऊपर बार है तो यहाँ पे नाइन नाइन। अब इसको हम सॉल्व करेंगे क्या हो जाएगा, नाइन नाइन इसका एलसीएम आया, यहाँ से हो गया ninety nine plus twenty seven, इसका मतलब निन्यानवे और सत्ताईस कितना हो गया, एक सौ छब्बीस अपॉन नाइन्टी नाइन। अब ये नंबर किससे कट रहा है, नौ से कट रहा है, नौ एकम नौ बचा तीन, नौ चौके छत्तीस और यहाँ से नौ एकम नौ, नौ एकम नौ, यानी कि चौदह अप बटे ग्यारह, ये इसका क्या होगा, आंसर होगा। अभी इसको इसको हम दूसरे तरीके से करते हैं, मेथड नंबर टू से, यानी कि 1.27 हमें दिया है, तो अभी मैंने जो पिछला क्वेश्चन करवाया था 127 को हम क्या है पूरा लिखेंगे, जो हमें नंबर दिया हुआ है वो सबसे पहले हमें पूरा लिखना है, माइनस जिस नंबर के ऊपर बार नहीं है, इसके ऊपर बार नहीं है तो इसको हम माइनस करेंगे अपॉन, यहाँ पे दो नंबरों के ऊपर बार है यानी कि नाइन नाइन, तो इसको हम सॉल्व करेंगे कितना हो जाएगा ये 126 अपॉन नाइन नाइन। इसको सॉल्व करेंगे तो कितने से, नौ से, नौ एकम नौ, नौ चौके छत्तीस, नौ से वन वन, तो चौदह बटे ग्यारह, यही इसका आंसर होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। अभी अभी इसमें हमने जीरो नहीं लगाया, यहाँ पे नाइन नाइन, तो इस वन की जगह क्या हमने जीरो नहीं लगाया, इसकी जगह जीरो नहीं लगाना क्योंकि ये पॉइंट से बाहर है। जैसे पिछले क्वेश्चन में हमने जीरो लगाया था तो इसमें जीरो नहीं आएगा क्योंकि ये क्या है, पॉइंट से बाहर है। खाली इन दो नंबरों की जगह क्या आएगा नीचे नाइन नाइन आएगा। तो इसको हम ऐसे भी सॉल्व कर सकते हैं।
ये क्वेश्चन सीडीएस 2015 में पूछा गया है। हमें दिया है पॉइंट सिक्स थ्री ऊपर बार है प्लस पॉइंट थ्री सेवन ऊपर बार है। तो इसमें सिंपल है सिक्स थ्री और बार की जगह क्या आ जाएगा? नाइन नाइन प्लस यहाँ पे थ्री सेवन और बार की जगह क्या आ जाएगा? नाइन नाइन। अभी क्या करना है इसका? इसका हमने एलसीएम ले लेना है। एलसीएम कितना आएगा इसका? नाइन्टी नाइन यहाँ से sixty three plus thirty seven ये कितना हो जाएगा आपका? हंड्रेड। साठ और तीस नब्बे और तीन और सात और तीन दस, यानी कि सौ बटे निन्यानवे। तो यही इसका आंसर होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर सी, सौ बटे निन्यानवे। ये सीडीएस में पूछा गया क्वेश्चन है। अगला question, what is the value of 1.34, three four के ऊपर बार है प्लस 4.12, यहाँ पे टू के ऊपर बार है, ये सॉल्व करना है हमने। दिया हुआ है 1.34 इसके ऊपर बार है प्लस 4.12, यहाँ पे टू के ऊपर बार है। तो इसे कैसे लिख सकते हैं हम? 134 हमने पूरा लिखना है, अभी बताया था, माइनस जिसके ऊपर बार नहीं है वो माइनस में हो जाएगा, यानी कि वन अपॉन दो नंबरों के ऊपर बार है तो यहाँ क्या आ जाएगा 99 प्लस यहाँ से पूरा नंबर लिखना है हमने 412, जितना नंबर दिया हुआ है पूरा लिखना है, माइनस जिसके ऊपर बार है वो छोड़ देना है। अभी क्या है फोर वन के ऊपर बार नहीं है तो यहाँ से फोर वन माइनस हो जाएगा। ये सभी क्वेश्चनों में सेम कॉमन रहेगा। अभी नीचे क्या आएगा, अभी इसके नीचे क्या है, एक नंबर के ऊपर क्या है बार है और एक नंबर के ऊपर बार नहीं है, तो एक नंबर के ऊपर जिसके ऊपर बार है उसकी जगह आ जाएगा नौ और जिसके ऊपर बार नहीं है उसकी जगह क्या आ जाएगा जीरो, और ये पॉइंट से बाहर है तो इसकी जगह हम कुछ नहीं लेंगे, ये पॉइंट से बाहर है तो ये एज इट इज रहेगा। तो अभी इसे हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ से हो जाएगा एक सौ तैंतीस बटे नाइन्टी नाइन प्लस चार सौ बारह में से इकतालीस गया तो यहाँ से वन, सात चार ग्यारह और ये तीन, यानी कि तीन सौ इकहत्तर बटे नब्बे। इसका हमने एलसीएम लिया, कितना आया नौ सौ नब्बे, निन्यानवे से दस बार गया तो ये हो गया तेरह सौ तीस प्लस इससे जाएगा तो ये ग्यारह बार जाएगा, ग्यारह के हम ग्यारह, ग्यारह सत्ताईस सत्तर और एक अठहत्तर, सात, ग्यारह तिया तैंतीस और सात चालीस, यानी कि चार हजार इक्यासी और तेरह सौ तीस, ये कितना हो जाएगा पाँच हजार चार सौ ग्यारह अपॉन नाइन नाइन जीरो। यही इसका आंसर होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर सी चौवन सौ ग्यारह बटे नौ सौ नब्बे, यही इसका आंसर होगा।
फिर से बता देता हूँ, एक सौ चौंतीस हमने पूरा लिखना है, माइनस जिसके ऊपर बार नहीं है वो माइनस करना है, डिवाइड बाई दो नंबरों के ऊपर बार है तो नाइन नाइन आ जाएगा, प्लस चार सौ बारह हमने पूरा लिखना है, माइनस जिसके ऊपर बार नहीं है यानी फोर्टी ऊपर फोर्टी वन के ऊपर बार नहीं है तो माइनस फोर्टी वन अपॉन एक नंबर के ऊपर बार है तो इसकी जगह नौ आएगा, यहाँ पे बार नहीं है इसकी जगह क्या आ जाएगा जीरो। इसको सॉल्व किया, ये इसका आंसर है। अभी ये question, what is the value of zero point two three four one, और यहाँ थ्री फोर वन के ऊपर बार है इधर, तो इसको कैसे लिख सकता हूँ मैं, तेईस सौ इकतालीस हमने पूरा लिखना है जो नंबर दिया हुआ है, जिस नंबर के ऊपर बार नहीं है, यहाँ पे दो के ऊपर बार नहीं है तो माइनस दो, ये सभी क्वेश्चंस में कॉमन रहेगा, सेम ऐसे ही रहेगा। अभी देखना है हमने कितने नंबर के ऊपर बार है, एक दो तीन नंबरों के ऊपर बार है तो तीन जगह नौ आएगा, और इसके ऊपर बार नहीं है तो यहाँ क्या आ जाएगा जीरो। तो इकतालीस में से दो गए तो कितना बचा उनतालीस, यानी कि तेईस सौ उनतालीस बटे नौ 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 जीरो, तो यही इसका आंसर है, तेईस सौ उनतालीस बटे नाइन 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 जीरो, यानी कि ऑप्शन नंबर डी, यही इसका आंसर है।